Good morning students. Class six का जो एक्सरसाइज है 3.3 एच सी एफ और एल सी एम को रिलेटेड, उसके कुछ एक टॉपिक्स मैं इससे पहली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। अब हम उस एक्सरसाइज को शुरू करेंगे, एक्सरसाइज 3.3 को। क्लास सिक्स एक्सरसाइज 3.3 उसको पूरे करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट हमारा क्या है, the HCF of two number of two number. वैसे समझाने के बाद आपको ये आ जानी चाहिए थी, फिर भी मैं एक बार करवा के दिखा देता हूँ। Number is 23 and their LCM is 1449, ठीक है, 49, and if one of the number is, one of the numbers is, numbers is कितना है, 161 is 161. Find the other number. देखिए क्वेश्चंस को पढ़िए। The HCF of two number, ठीक है, एचसीएफ ऑफ दो संख्याओं का एचसीएफ कितना है, 24, 23, एंड देयर एलसीएम, और उन्हीं दो संख्याओं का एलसीएम कितना है, 1449। If one of the number, तो दो संख्याओं का जिनका एचसीएफ और एलसीएम हमारे पास है उनमें से एक संख्या 161, हमें दूसरी संख्या पता करनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो जो चीज़ें हमारे पास है वो लिख लेंगे। एचसीएफ कितना है, 23, एलसीएम कितना है, ये रहा 1449। फर्स्ट नंबर हमारा क्या है, दिया हुआ है, फर्स्ट नंबर एक संख्या तो हमें दिया हुआ है। फर्स्ट नंबर क्या है, 100 बराबर 161। हमें क्या निकालना है, सेकंड नंबर निकालना है, नंबर निकालना हमें ये निकालना। तो अब हमारे पास क्या फॉर्मूला लगाना पड़ेगा नंबर निकालने के लिए। नंबर निकालने के लिए क्या है हमारा फॉर्मूला है, first number is equal to या सेकंड नंबर जो भी है, जो भी निकालना, फर्स्ट नंबर निकाल तो हमारे पास है ही, तो हम ये लिख सकते हैं क्या, H C F multiply L C M upon first number.
जब भी आपको दो संख्याओं में से एक संख्या दे रखी हो और उसका एचसीएफ और एलसीएम दे रखा हो दूसरी संख्या प्राप्त करने के लिए को, तो आप ये वाला फॉर्मूला इम्प्लीमेंट में लेके आएंगे। यहाँ ये लिखने की जरूरत नहीं है फर्स्ट नंबर या सेकंड नंबर, ये तो जो निकालना है आप नंबर लिखो, जो दे रखा है उस नंबर को नीचे लिखो, तो ऊपर एलसीएम और एचसीएफ लिखो। तो एचसीएफ आपका क्या है ट्वेंटी, हमें क्या निकालना है, नंबर निकालना है, तो नंबर लिखो। हमारा क्या है एचसीएफ कितना देखा, देखिए फॉर्मूला है H C F H C F twenty three है, ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई का निशान है, एलसीएम कितना है वन फोर फोर नाइन, ठीक है। उसके बाद हमारा फर्स्ट नंबर है, एक संख्या में दे रखी है एक संख्या तो यहाँ हो गई, एक संख्या में जो दे रखी है वो नीचे आ जाएगी वन सिक्सटी वन, ठीक है, हो गया आपका। अब इसको आप क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो। अब इसको सोल्व करो। सोल्व करने के लिए आपको किससे करेंगे, ये नाइन से कट हो जाएगा। ये देखिए one sixty one, one sixty one आप डिवाइड मल्टीप्लाई बाय नाइन, देखिए ये आएगा नाइन पे। अब क्या होगा, आप ट्वेंटी थ्री और नाइन को मल्टीप्लाई कर दो, ये लो आपका ये सेकंड नंबर हो गया, ठीक है। अब आपको चेक करना है कि हमारा आंसर सही है या गलत है, तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा लो। Twenty three, twenty three multiply one thousand four hundred forty nine, और इधर आप किसको मल्टीप्लाई करो, वन सिक्सटी वन और टू जीरो सेवन को। अगर दोनों का आंसर सेम आता है तो आपका सम सही है, वरना आपका सम गलत है, क्योंकि हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था H C F into L C M equal to first number into second number. तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, आंसर लिखो, इसको वन सिक्सटी वन और टू जीरो सेवन को मल्टीप्लाई करो। If there is answer is same then your sum is correct, otherwise your sum is not correct, ठीक है। ये हमने क्वेश्चन इसका फर्स्ट कर लिया। इसका सेकंड क्वेश्चन देखिएगा। देखिए बेटा, अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए, इसका क्या कह रहा है, the product of two number is one thousand three hundred ninety two, कि दो संख्याओं का गुणा। अब हमारे पास संख्या अलग अलग नहीं है, सिर्फ उनका गुणा है, ठीक है। If there number, संख्या हमें नहीं पता, if there LCM, और उनका दो संख्याओं का एलसीएम कितना है six hundred ninety six, find the HCF. तो हमें क्या लिखना है यहाँ पे, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, हमें दोनों संख्या तो पता है ही नहीं, number is one three ninety two, H C F LCM of two number एलसीएम हमारे पास कितना है? Six hundred ninety six. Find LCF, हमें क्या निकालना है? एचसीएफ निकालना है। तो हमारे पास क्या फॉर्मूला है? HCF is equal to, ये लिखते हैं ना, first number into second number upon LCM, ये लिखते हैं। तो ये फॉर्मूला है, तो फॉर्मूला वही है। यहाँ हमें क्या है कि एक स्टेप आगे उसने गुणा करके दिखा रखा है, ठीक है। हम ये फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एचसीएफ हमें निकालना ही है, तो आपका first number into second उनका गुणा कितना है, ये रहा one three nine two, one three nine two गुणा हमारे पास ऑलरेडी आ चुका, पहले दे रखा उसने, और एलसीएम हमारा क्या है सिक्स नाइन्टी सिक्स। अब हम इसको क्या करेंगे, डिवाइड करके इसका आंसर हमारा आ जाएगा। डिवाइड हम यहाँ कर लेते हैं, one three nine two divided six ninety six कितने पे जाएगा आप देख लीजिए, ये टू पे कट जाएगा, टू पे चले जाएगा टू, आपका आज सी एफ आ जाएगा टू। ठीक है बेटा, करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। थर्ड क्वेश्चन देखिए, the product of two number is, अब फिर बिल्कुल ऐसी ही है, the product of two number, दो संख्याओं का गुणा कितना है three thousand seventy two, if their H C F is sixteen, find L C M. अब हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। ठीक है, इसी तरह लिख लेंगे, the product of two number is three zero seven two, H C F कितना है is equal to sixteen, find LCM. तो बिल्कुल हमारे पास क्या है, फॉर्मूला वही रहेगा, एलसीएम किसके बराबर होगा, first number into second number upon HCF. ठीक है, तो एलसीएम हमें निकालना है तो यही रहेगा। दो संख्याओं का गुणा कितना दे रखा है three zero seven two, H C F हमारा कितना है सिक्सटीन। अब इसको डिवाइड कर लीजिएगा, आपको इसका आंसर मिल जाएगा नाइन पे। ठीक है, अब इस प्रकार से आपको कर लीजिए, वन नाइन्टी टू इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया बेटा, ये तीन सौ मैंने आपको कर दिए।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए बेटा, लिखा हुआ है ये कैन टू नंबर्स हैव, कि दो संख्याएं हैं, कैन टू नंबर्स हैव, कोई दो संख्याएं ट्वेंटी फोर है देयर एच सी एफ, कि उनका एच सी एफ क्या ट्वेंटी फोर है, and their, their LCM is one thousand three hundred forty four. ये दो संख्याओं का एच सी एफ और ये उसका एल सी एम है। तो कह रहा है क्या ऐसी कोई दो संख्याएं हैं जिनका एल सी एम ट्वेंटी फोर और one thousand three hundred forty four हो सकता है, ये पूछा है। बताओ क्या पॉसिबल है कि किसी दो संख्याओं का जो एच सी एफ है वो चौबीस हो और क्या है L C M one thousand three hundred forty four, तेरह सौ चौवालीस हो, क्या ऐसा हो सकता है? तो ऐसा है तो कारण बताओ क्यों है। देखिए बेटा, जब भी इस प्रकार का सम हो तो आपको क्या करना है, डिवाइड कर लो। क्या जो बड़ी संख्या है उससे छोटी संख्या को डिवाइड करो। देखिए मैं यहाँ करके दिखाता हूँ, one three four four divide by twenty four, ठीक है, चौबीस छिक्का चार छिक्का चौबीस लागे दो और छः दूनी बारह और दो चौदह, तो पाँच पे चौबीस पाँच चौके बीस, पंद्रह दस दो बारह, ठीक है, तो पाँच पे एक सौ बीस, चार और वन फोर सिक्स, अब ये जाएगा सिक्स पे वन फोर्टी फोर, तो पूरा पूरा डिवाइड हो गया। ये देखिए, अगर आपका इस प्रकार से डिवाइड हो रहा है तो क्या होगा, वो उसके एच सी एफ और एल सी एम हो सकते हैं, अदरवाइज नहीं। यस, तो इसका आंसर होएगा answer yes, because one thirty four is divided completely by twenty four. समझ में आ गया बेटा? इस प्रकार से आपको डिवाइड करके देख लो, अगर पूरा पूरा डिवाइड होगा तो वो उसके एच सी एफ और एल सी एम हो सकते हैं किसी संख्या, किसी नहीं दो संख्याओं के, क्योंकि वो उसका फैक्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find H C F of two, the find the H C F of forty and forty and fifty six. क्या कि दो संख्याओं का एच सी एफ निकालना आपको, ठीक है, तो सीधा निकाल लेते हैं। एच सी एफ क्या, तो ऐसे फिफ्टी सिक्स और फोर्टी का एच सी एफ निकाल, फोर्टी वन जा फोर्टी वन और सिक्स, फोर्टी बत्तीस आठ सोलह आठ, तो एच सी एफ हमारा क्या हो गया आठ।
एच सी एफ आ गया, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, verify that the H C F is the factor of 56 plus 40। कह रहा है कि अब ये दो नंबर है, एक तो 40 और एक 56, ठीक है। उससे अगर एच सी एफ निकालो, एच सी एफ निकाल लिए 8। अब नेक्स्ट पार्ट क्या कह रहा है क्वेश्चन में, कह रहा है क्या ये जो एच सी एफ है अगर उन दोनों को जोड़ देंगे तो उनका फैक्टर है, तो हम देख लेते हैं। तो क्या 56 प्लस 40 कितना हो गया, 96, 96 हो गया। तो 96 को फैक्टर का मतलब क्या था, उसको डिवाइड करेगा पूरी तरह, यस, तो yes 8 is a factor of 56 plus 40 हो गया। तो हमारा पहला वेरीफाई हो गया। दूसरा क्या कह रहा है पार्ट ए में, ये दूसरा कह रहा है 56 माइनस 40 कितना आ रहा है आपका 16। 16 को भी आप क्या करो, 16 भी 8 से डिवाइड कर लो, एच सी एफ 8 है, 2 16 ये भी पूरा पूरा, तो yes it is, yes 8 is a factor of 56 minus 40। समझ में आ गया बेटा आपको? तो इस प्रकार से करना ही है। इस पहले एच सी एफ निकालो, फिर उनको इस प्रकार से पार्ट ए में 56 प्लस 40 इसने बोल रखा है, तो ठीक है, उन दोनों को प्लस करो, 96 को डिवाइड करो 8 जो एच सी एफ आया उससे, अगर पूरा पूरा डिवाइड है तो वो फैक्टर है, पर पूरा पूरा डिवाइड नहीं है तो उसका फैक्टर नहीं होगा। समझ में आ गया बेटा ये। अब आगे का देखिए, इसके देखिए बेटा हमने मैंने एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 5 तक सॉल्व कर लिए। क्वेश्चन नंबर 6 है, क्वेश्चन नंबर 6 मैं आपको पहले सॉल्व करवा चुका हूँ, उसका एक उसके जैसा ही सेम, ठीक है। तो अब ये जो क्वेश्चन 6 7 8 ये आपको स्वयं सॉल्व करने, मैं थोड़ा सा हिंट दे दूँ। क्वेश्चन नंबर 6 तो बिल्कुल सेम है, उससे पहले क्वेश्चन नंबर 3 या 4 उसी टाइप का मैं करवा चुका हूँ, तो आप खुद कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 7 देखिए क्या है, verify the product of two given number. यहाँ दो संख्याएं गिवन है, सिक्सटी, ट्वेंटी थ्री और 69, दो संख्या दे रखी है, ठीक है। उनका जो गुणा है, इन दोनों का गुणा किसके बराबर होगा, their H C F and their L C M की, उनका जो इन दोनों का गुणा किसका, 23 और 69 का, 23 मल्टीप्लाई 69, इन दोनों का गुणा, ठीक है, किसके बराबर होगा, इनका H C F into L C M. तो आपको क्या करना पड़ेगा, 23 और 69 का एच सी एफ भी निकालना पड़ेगा, एल सी एम भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। इन दोनों को गुणा करो, फिर इनका जो एच सी एफ और एल सी एम निकाला उनको गुणा करो, वो दोनों बराबर हैं या नहीं। आपको बराबर है तो यस, ठीक है, और बराबर नहीं है तो नो, फिर आपका आंसर सही नहीं होगा। समझ में आ गया बेटा? इस प्रकार से आपको करना है। तो इसमें इन दोनों को गुणा कराओ, इनका पहले इनका एलसीएम निकालो, किसका, 23 और 69 का, ठीक है। फिर आप इनका एचसीएफ निकालो, किसका, 23 और 69 का। फिर हमारा फॉर्मूला ये लिखा था ना, first number into second number equal to H C F into L C M. तो आपके ये फर्स्ट नंबर है, ये सेकंड नंबर है, तो इनको गुणा करो नीचे, फिर उनका एल सी एफ एल सी एम गुणा करो, ठीक है। ऐसे करना आपको। कंप्लीट द टेबल, अब ये टेबल कंप्लीट करनी है आपको। इसमें देखे देखा क्या, फर्स्ट नंबर ए, आपकी बुक में देखिएगा टेबल, फर्स्ट नंबर लिखा हुआ ए, सेकंड नंबर यहाँ लिखा होगा ब्रैकेट में B, H C F are they prime, L C M लिखना उनका, A into B, A into B क्या है, ये ए है और ये बी है फर्स्ट नंबर, और उनका एच सी एफ और एल सी एम को गुणा करके लिखना है, ठीक है। आपके डिजिट क्या दे रखे हैं देखिए, ए फिफ्टीन है आपका, फिफ्टीन ट्वेंटी नाइन ये आपके दे रखी हैं इस प्रकार से, ठीक है। ये पूरी एक्सरसाइज मैं सॉल्व करवाता आ रहा हूँ, अब ये समझ में आ गया होगा। फिफ्टीन फर्स्ट नंबर है, सेकंड ट्वेंटी नाइन है, तो आपको क्या है फिफ्टीन और ट्वेंटी नाइन का एचसीएम निकाल के यहाँ लिखना है, या क्या ये दोनों प्राइम नंबर हैं, नहीं है, प्राइम नंबर नहीं है तो नो लिखना है, ठीक है। अब फिफ्टीन और ट्वेंटी नाइन का एलसीएम यहाँ लिखोगे, ठीक है। इन दोनों को गुणा करके ए और बी, ये ए है आपका, ये ए और ये आपका बी, तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन उनको यहाँ लिखोगे, फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी नाइन ये दोनों है, ठीक है। उनको गुणा करके इसका आंसर लिख दोगे यहाँ फिफ्टीन मल्टीप्लाई ट्वेंटी नाइन और उसका आंसर यहाँ पे। फिर इन्हीं इसी प्रकार जो फिफ्टीन और ट्वेंटी नाइन का जो एलसीएम है वो यहाँ लिखोगे, गुणा करोगे, एलसीएम यहाँ लिखोगे और फिर उसी तरह उनका आंसर, ठीक है बेटा। इस प्रकार से आपकी एक्सरसाइज मैंने आज पूरी करवा दी थ्री पॉइंट थ्री। आप अपने इसके नोट फेयर नोटबुक में इसको कर लीजिएगा। Thank you.